हेलो स्टुडेंट, गुड मॉर्निंग, हाव आर्यू स्टुडेंट, ओलार फाइन, ओके, सो टुडेज अवर सब्जेक्ट इस जीके, जीके में आज हम क्या करेगे, चेप्टर नमबर 12, डोमेस्टिक आर्टिकल, आपको पता है स्टुडेंट डोमेस्टिक आर्टिकल किसे क करते हैं, उसे हम डोमेस्टिक आर्टिकल किते हैं, तो चलो स्टुडेंट स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले दिया है कटन, कटन तो सब के गर में होगा, नेक्स्ट है फेन, फेन भी होगा स्टुडेंट, नेक्स्ट है रिमोट, रिमोट का भी यूज आप सब स्टुडेंट करते हो ना, sofa, sofa जो हम बैठने के लिए यूज करते हैं, next है clock, clock भी आप सबने देखी होगी, जिसमें हम time देखते हैं आश्टुडन, next है chair, chair का use हम कैसे करते हैं आश्टुडन, बैठने के लिए, बैठने के लिए chair का use करते हैं आश्टुडन, next है newspaper, वो भी आपने देखा नेक्स्ट है doormate, ये कुन सा picture है, इस्टुडन, pressure cooker का picture दिया है ना, इस्टुडन, pressure cooker भी सब के गर में होगा, next है glass, वो भी आपने देखा होगा, next है spoon, जो सब के गर में होते हैं, next है knife, जिसका use mummy सबजी काटने के लिए करते हैं ना, next है cup and saucer, जिसका use हम चाई, coffee पीने के लिए करते हैं, mixture, जिसमें हम चीज़े blend करते हैं, next है blender, वो भी आप सब के गर में होगा, next है broom, जिससे mummy गर में dusting करती है, next है bucket, bucket भी आप सबने देखा होगा, सब के गर में होते हैं, next है soap, वो भी आपने देखा होगा, next है mug, मॉग, ये कुन सा पिक्चर है थी स्टूडन्ट, टॉवेल, रज, वो भी आपने देखा होगा, टॉवेल रख सबके घर में होता है, होता है ना स्टूडन्ट, नेक्स्ट है शेंपू, शेंपू का यूज हम हैर वोश के लिए करते है ना स्टूडन्ट, नेक्स्ट है mirror जिसमें हम ready होते हैं तयार होने के लिए हम mirror का use करते हैं नेक्स्ट है scissor जिसका वो भी आप सबके गर में होगी नेक्स्ट है key and lock नेक्स्ट है good night गुट नाइट भी सबके गर में होगा next है λέmb, वो भी आप सब के घर में होगा next है umbrella, जिस demolition की season में use करते हैं न end umbrella तो सबने देखी होगी next है torch, torch भी आपने देखी होगी next है candle, येखोर सब picture है student gast burner, जो सब के होते है next है suitcase, suitcase भी आपने देखा होगा next है thermos, thermos भी student आपने देखा होगा तो student आपको भी आपकी GK की notebook में domestic article की oral practice करनी है picture देखना है और उसे बोलना है okay student कैसे करोगे? बोल बोल कर, यहाँ पर पर दिये हैं न स्टुड़न domestic article, domestic article means हमारे routine में जो चीजों का हम use करते हैं, okay student